हेलो एवरिवन आई जोती वेलकम यूवाल ओन डूर डाइफ और इस्टेडी चैनल आज हम लोग करने वाले हैं क्लास फॉर्थ एविएस चैप्टर इलेवन दव वैली ओफ फ्लार्स हिंदी एक्सप्लेनेशन विद एक्सराइज तो चलिए इसको देख लेते हैं वैली ओफ फ्लार्स फूलो की घाटी आपको पता है यह फूलो की घाटी कहां पर है यह उत्तरांचल में उत्तरांचल का अब जो नेम है वह चेंज हो करके उत्त्राखंड हो गया है तो उत्त्राखंड का जो चमोली जिला है ना वहां पर फूलो की घाटी है वहां पर लिखा रहता है कि फूलों की घाटी welcome to value of flowers तो यह जो प्लेस है ना यह जो जगह है इसको value of flowers कहा जाता है क्योंकि यहां पर कुछ जगह ऐसी है जहां पर किसी को भी जो है red flowers दीखने को मिलते हैं जाडियों पर उगे रहते हैं और कुछ लोग ऐसा देखते हैं कि पत्थरों में से कु Blue flowers जो हैं चमक है ओप तरह एक उन बाटनिय में सेहार बिटमीन गर्स बेल्कुल घराश में चमकते वह सितारा और और एक चाल्ए क्टे धेवा दार सिता सितार सेरी यह क्रद्द अर्फम कर रह दिखीपर सापने की तरह कि और फूरे चालने एकक दीखाई ने आप कभी उत्राखंड जाए तो वैली ओफ लार्ट को देखने आप जरूर जाना फुलो की घाटी को देखने आप जरूर जाना बहुत ही सुन्दर द्रिश्य होता है यहां पर मैप मेर्ड़ा जाना ऐणा इंडिया का मेप है और इंडिया के मैप में यह आपको रेड़ कलर से ईडेकेट हो रहा है यह है उत्तराखंड आपको क्या करना है अपनी आखों को बंद करना है और इमेजन करना है और सोचना है कि आप किसी ऐसी ही जगह पर पहुंच गये हैं आपको कैसा फील हो रहा है और आपका कौन सा गाना गाने का मन कर रहा है तो आप इमेजन करिए कि आप किसी फूलों की घ तो आपने वह कहा देखा है, mostly, जो है, schools में, आपने बहुत से फूलों को एक साथ देखा होगा, है ना, yes, I saw so many flowers growing together, I saw them in the garden of my school, next, how many different colored flowers have you seen, आपने किस तरह के different different colors के फूल देखे हैं, तो बहुत से colors के आपने फूल देखे होंगे, yes, I have seen flowers of several colors, बहुत से colors के फूल, write their names, यहाँ पर आपको उन colors के name लिखने है, they are red, yellow, black, pink and white, next, are there any thing in your house which have design of flowers made of on them, like cloth, sheets, vases, etc, आपके घर में आपके घर में ऐसी कुछ चीज है, जिसके ओपर design बना हो फूलों का, जैसे की बैट शीट वगरा होती है, या किसी का सूट होता है, तो साड़ी पर भी कुछ flowers की design बने रहते हैं, तो यहाँ पर भी एक design बना है, बताया गया है, यहाँ पर देखे हैं, बर्ड बनी है, बिंग भी बने रहते हैं, और यह जो design है, यह है मदुवनी painting का, आपको पता है, यह मदुवनी painting का एक design है, यह बहुत ही old form है, फोक आर्ट की, इसको मदुवनी कहते क्यों है, आपको पता है, जो बिहार है, बिहार एस्टेट, वहाँ पर एक district है, उसका ने painting की जो pictures, बनाते हैं, और यह painting पता आपको किस से बनती है, यह बनता है, बिवह पावडर से किस चीज का पावडर होता है, वो it's rice, चावल की पैवर्ड का पाउडर और उसमें क्या किया जाता है उसमें कलर्ड सिक्स किया जाते हैं और इसमें जो है यह बहुतP Вс Schmidt होते है यह जो कलर सोते हैं भॉहती बवह इस था है इनको बनाने के लिए एना इनियौ का यूसे जाता है तर्मरिक का हलदी का आपना पुछ कर explora इसे भी होते हैं जिनको लिया जाता है फ्लार से और ट्रीज से भी उनका यूज इसमें किया जाता है और इस पेंटिंग में जो है हिमन बिंग शो किया जाते हैं अनिमल्स ट्रीज या फ्लार्स इसके अलब बर्ड्स पेंटिंग में शो की जाती है जैसे कि यहां जो पेंटि पर टिक करना है जिस पिक्चर को जिस फ्लार को आप पहचानते हैं रिकुनाइज करते हैं तो यहां पर पहला फूल है वो है गुडहल का इसको बोलते हैं यहां है रोज गुलाब सन फ्लार सूरज मुखी मैरीगोल्ड गैंदा चंपा मोगरा तुलसी तुलसी का जो प्लांट यह देखा होगा ना आपके घरों में अगर बत्ती जलाई जाती है उसके उपर भी लिखा रहता है मोगरा तो उसमें जो है इनकी सेंट का यूज किया जाता है वाइट रोज यह वाइट कलर का यूज है यानि वाइट गुलाब तो आप इन में से जिनको भी पहचानते है उस कौन से एसे फ्लार संट ने फेट पर उते हैं तो गुलमोहर और कडंभ का फ्लार जो होता है ना वह पेड़ों पर उताय है आपको पदले हैं श्रीकृष्णा जो थे वह कडंभ कि डते थे बैठा करते लिक्वरो uswodains से फूल जो है बुशेज पर झाड़ियों पर लगता और जो खली रात में खिलते हैं वो कौन से हैं जैसमिन और नाइट क्वीन और जो दिन में खिलते हैं लेकिन रात को बंद हो जाते हैं तो वह हैं lotus और sunflower विच फ्लार कैन यू रिकोनाइज बाइदियर सेंट इवन यूर आइज अगर आपके बंद हो कौन से ऐसे फूल हैं जिनको पहचान सकते हैं तो रोज और जैसमीन ऐसे फ्लार हैं जिनकी अगर आखें आपकी बंद भी कर दी जाए ना तो इनकी खुचबू से आप पहचान कौन से फ्लार हैं जो पूरे साल खिलते हैं तो रोज और जैसमीन ऐसे फ्लार हैं जो पूरे साल खिलते हैं और ऐसे कौन से फूल हैं जो कुछ मंस में ही खिलते हैं तो वह हैं मैरीगोल्ट और तुलिप are there any flower any trees or plant which never have any flowers क्या ऐसी कोई पेड और प्लांट है जिन पर कभी फूल ही नहीं खिलते तो वो कौन से हैं वो है money plant और pine tree why this ऐसा क्यों have you ever seen a board like this क्या आपने कभी इस तरह का board कहीं पर लगावा देखा है do not pluck flowers फूल मत तोड़ो तो yes आपने जरूर देखा होगा अपने स्कूल के garden में या फिर बड़े बड़े घरों में आपने या जो public parks होते हैं वहाँ पर भी आपने देखा होगा इस तरह का board जो है लगा हूँ आपको मिल जाएगा तो yes I have seen this type of board in my garden in the gardens and the public parks तो इस तरह का जो board है वो gardens में या फिर public parks में दिखाई देता है तो वहाँ पर इस तरह का board लगा रहता है do not pluck flowers फूल मत तोड़े do people pluck flowers even when this board is there क्या लोग फूल तोड़ते हैं अगर इस तरह का board वहाँ पर लगा हो तब भी तो नहीं जो लोग है वो usually flowers नहीं तोड़ते अगर कहीं पर भी ऐसा board लगा हो do you think they do this आपको क्यों लगता है कि वो ऐसा क्यों करते होंगे देखिए वो ऐसा क्यों करते होंगे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो rules को follow करते हैं कुछ लोग इस बोर्ड के लगे होने के बावजूद भी फूलों को तोड़ लेते हैं शुट दे डू दिस क्या उनको ऐसा करना चाहिए तो उनको ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि उनको फॉल करने चाहिए क्या होगा अगर हर कोई फूल तोड़ेगा तो क्या होगा तो फूल आपको कहीं दिखाई नहीं देंगे इस जो गार्डन है यहां पर जो पार्क्स हैं वह ब्यूटिफुल नहीं लग पाएंगे उनकी दुनिया जो है फूलों के बिना सूनी होगी इस लुक क्लोजली बहुत क्लोजली देखना है चिल्रन हो कैन ब्रिंग फ्लास में ब्रिंग वन और टू फ्लास इन क्लास आपको क्या करना है कुछ बच्चे फूल कलेक्ट कर सकते हैं क्लास में और आपको क्या करना है फूल तोडने नहीं है सिर्फ गिर फूलों को ही लान चारन पर नहीं रहते हैं कि इस फूल का कलर क्या है तो इसका तर्श यह उच्ет काहिए है so this उसके जो सेंट haiस स्टहर के जह का सिय तो वैरी स्वीट सेंट वडियल थे स्थैटल youllik कि शैप वे किस ऐब है स्थेटेर है do these flowers grow in bunches क्या ये full bunches में उखते हैं तो नहीं जो rose flower होते हैं वो bunches में नहीं उखते हैं no roses do not grow in bunches तो bunches क्या होते हैं आपने इस तरह के flowers देखे होंगे जो bunch में यानि गुच्छों में उखते हैं लेकिन जो rose flower होते हैं तो जब आप इसको कांट करेंगे थो इसके पैटल यह डिए होते हैं सारे ज्ट Лश bonus को आप एलग अलग निकाल करके कांट कर सकते हैं आपको इस फूल के चारो तरफ कुछ ग्रीन लीफ दिखाई दे रही है कुछ हरे पत्तियां दिखाई दे रही है तो यह कितनी है तो यह वन टू थ्री इनको काउंट करेंगे तो यह थ्री है देरार थ्री सच पार्ट्स इंसाइड पैटल इन अमीडल ओफ दिखाई दे रहा है तो यहां पर देखें यह एक फ्लार है इसके बीच में आपको एक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा होगा तो इसका जो कलर है वो क्या है तो इसका कलर जो है यहलो है इस यहलो इन कलर वें यू टच दीज डू यू फाइंड पावडरी थिंग और यूर हैंड जब आप इसको चूते हैं तो क्या हाथों में कोई पावडरी सी थिंग लग जाती है तो यहां पर आपको इसका आंसर क्या देना है कि यहां वी कैन फील सम पावडरी थिंग हम ए को जूरैंग पावडरी थिंग फील कर सकते हैं तो आपको यह पर एक कुशिंग के आगया था कि पैटलज जो है सतारी सेप्रेइट है जॉंड है तो मैं आपको दिखा देती हूं कि सीपरेट पैटल सूर्च कैसे होते हैं तो यहां पर पिक्चुर्स हैं यहां पर इसको count कर सकते हैं और इसके बीज में क्या है ये येलो कलर का structure भी है और यहां पर देखिए यह जो इसके पैटल्स है यह सारे जॉइन है आप इसको अलग-अलग काउंट नहीं कर सकते तो यह जो फ्लार है इसमें है separate petals और यहां पर जो हैं यह जॉइन पैटल्स आप कभी भी संफ्लार होता है तो उसके भी पैटल्स सारे सेपरेट होते हैं ब्लूमिंग बड्स यू मस्ट हैव सीन बड्स ऑन दे प्लांट्स आपने जो प्लांट्स जो भी होते हैं उस पर बड्स तो जरूर देखियोंगी यहां पर देखिए यह जो एक पिक्चर दी हुई है ना इस को हिंती में बोलते है कली तो आपको पता है कि एक फलार में और यह वर्ड में क्या दिफरेंस ओता है तो यहां पर देखिए जो इसकी शेपना यह पॉंटटेड है और दूसरा जो डिफरेंस एज जिए ऑपन iha खूला हूए और यह जो है क्लोज है बंद है हना और एक सु एक फूल जो है वो बड़ से बड़ा होता है इसकी जो शे पोंट होती है और छोटी होती है साइज में और जो फूल होता है वह बड़ा भी होता है और उपन भी होता है नच फ्लार इन दो आप आपको एक फूल की और एक बड़ की जो है पिक्चर अपनी नोटबुक में ड्रॉद करनी आई तो आप इसही6 को देख करके बना सकते हैं या फिर आपके घर के आसपास या स्कूल में आपको कोई अपको अचम admits सकते हैं और साथ ही साथ उसके साथ एक बड़ को भी तो आपको हम बता दें इन फूलों का डेली लाइफ में और क्या-क्या यूज होता है आपने रोज वाटर का नाम भी सुना होगा और दूसरा आपने सुना होगा कि कुछ फूल ऐसे भी होते हैं जिनकी सबजी बनाई जाती है अब उत्तर प्रदेश की ही बात करें तो फिरोज और नीलिमा जो है वो एंजॉय कर रहे हैं वेजिटेबल का जो की कछनार फ्लार से बनी है जो कछनार के फूल होते हैं उसकी सबजी उत्तर प्रदेश में बनाई जाती है और केरला में यामनी वांड सर मदर टू कुक हर वेजिटेबल मेड ऑफ बनाना फ्लार से बनाना जो केले का प्लांट होता है उस पर फूल भी लगते हैं और उस फूलों से भी एक सबजी बनाई जाती है केरला में बनाई जाती है ममतार ओमर महराश्टर से उनको पकोड़ों से बड़ा प्यार जो की सहजन फ्लार से बनते हैं तो मैं हैंप दिखा देती हूं कि उत्तर प्रदेश कहां पर है देखें यह हमारा इंडिया का मैप है तो यहां पर यह जो रेड कलर से इंडिगेट हो रहा है यह कौन सा आपको यहां पर है उत्राखंड और उत्राखंड में ही है वैली ओफ फ्लार्स यह है उत्राखंड का पडोसी स्टेट पडोसी राज्य इसके अलावा जो बिहार है यह उत्रप्रदेश का पडोसी राज्य है और यहां पर हम देखते हैं तो यह कौन से स्टेट है यह हर्याना और यहां पर है राजस्थान अब हम बात करते हैं केरला की तो केरला कहां पर है यह इंडिया के मैप में यहां पर नीचे की साइड जो रैड कलर से इंडिगेट हो रहा है यह है केरला में जो है बनाना फ्लार से सबजी बनाई जाती है और यहां पर यह जो रैड कलर से इंडि next acostus इसका यूज हותा है थे ठोइय दोय अ बनाने में भी होताः को कुछ फूल के नाम बताने हैं जिए जो से धायां बनाई जाती आत्यां शूम का उनका यूज मैडिसन में में होता है तो आपको तना है आपके घरो मेरे उसका use कैसे होता है तो आपने देखा होगा कि रोज वाटर आपके घरों कैसे होता है स्किन पर लगाया जाथा उर्भ पर रोस्ता ना तो आई से को के लाख вам उसमें यूग्या, है इसका यूज होता हो तो आपको पता करना है अपने घर और दूसरों Graduate आना उसका H replay के होगह Singing को क्रीम में होता है अपकी इसकी कर ने में भी इसके लावा बिर्यानी और oatmeal में भी रोग यूज किया जाता तो यहां पर बहुत से स्वी खुट है जैसे मेरी गोल्ड है जीनिया है जो होता है इंसे कलर निकलता है उसका मृवात यूज होता है करने में यानि कपड़ों को रंगने में भी आपकी ममा मार्केट जाती हैंगे तो अपने दुपट्टो के जिनका यूज जो हैं कलर्स बनाने में होता है तो रोज हिबिकस मेरिगोल्ड यानि गुलाब का फूल गुड़हल का फूल और गैंडे का फूल ऐसे फूल हैं जिनका यूज जो हैं कलर्स बनाने में होता है नेक्ष्ट है कैन यू थिंग ऑफ कलर ऑफ विच देर इस नो फ्लावर क्या ऐसा कोई फूल है जिस कलर को आपने कभी देखा ही नहीं तो मेभी देर इस नो कलर ऑफ ग्रेश सिल्वर और गोल्डन फ्लार हाना राइट दनेम्स ओफ सच फ्लार्स विच यूज तो मेक सेंट त उत्तर प्रदेश में जो है बहुत से फूलों से इत्र बनाया जाता है उत्तर प्रदेश का जो इत्र है ना वह पूरे इंडिया में फेमस है तो रोज है जैसमीन है इनका यूज होता है वह सेंट बनाने में होता है यहां पर दिया गया है ग्रानी की रैसिपी यानि दादी रोजवाटर और ग्लिसरीन को मिक्स कर लेना है साथ ही उसमें कुछ ड्रॉप्स लेमन जूस की यानि नीबू के जूस की नीबू के रस की कुछ भूंदे उसमें मिक्स कर देनी है और उसको फिर अच्छे से मिक्स कर देना है और उसका यूज क्या करना है उसको आपने यूज करना है विंटर्स में यानि सर्दियों में आप अगर इसको अपनी स्किन पर लगाएंगे ना तो आपकी इसकिन नहीं होगी और साथ ही ड्राइ भी नहीं होगी तो यह है दादी मा की रेसिपी और अनी इस्पेशल फ्लास यूज्ट ऑन सर्टेन उकेजन फैस्टिवल बाय य कन की चुला का यूज होता है जैसे की फैस्टिवल्स पर मेरीगोल्द बर्थडेस पर रोज और जैनिया मैरी वगरा पर जो रोज्या यूज ओर आगर पूजा होते अना तो पूजा में रोज का यूज होता है क्लस्यों इह और नो सम्मोड तो आइए कुछ और भी जानते क्या आपने कभी किसी फूल वाले को देखा है जो फूल बेच रहा हो आज पास कोई फूल सेलर मिलता है ना तो उससे यह कोश्चन करनें आपको तो आपको उनसे प्रश्ण पूछने हैं अगर कोई फूल बेचने वाला आपको मिलता है वाट आर दिफरेंट फलार्स दैट द युब जो लोग फूल लाते हैं लोग जो है फूल क्यों खरीदते हैं तो यह तो आपको पता ही है घर को सजाने के लिए पूजा में और अभी आपने पढ़ा था दादीमा की रेसिपी में तो आपने वहां में रोज वाटर का यूज देखा था तो यह लोग जो लोग होते हैं वो फूल क्यों खरीदते हैं विपल बाइफ फॉल डेकॉरेशन यानि सजावत करने के लिए पूजा करने के लिए और किसी को गिफ्ट भी देना होता है तो भी लोग खरीदते हैं इन फॉलो 104 जो है किस किस फॉर्म में जो है जो फूल बेचने वाले रेक्यों को बेचते हैं इंपिक्चर सो देखी और आप्को क्या करना है किरना है जो जो आपने देखा है तो यह देखिने हर Capital यह होता है यह तोड़ी हुई पैटल्स होती है फूलों की और यह क्या होता है यह होती है गार्ल इंडियानी माला और यह क्या है यह है रंगोली यह रंगोली जब भी आप दीपावली के फैस्टिवल पर रंगोली बनाते हैं या कई और ऐसे होकेजन आते हैं जब आप रंगोली बनाते हैं तो उसको फूलों से सजाया जाता है, यह है बुके, तो यह बुके क्या होता है, जब कोई भी बिमार होता है, या किसी की मैरिज वगरा भी होती है ना, तो लोग जो है यह बुके लेकर जाते हैं, उसको गिफ्ट करते हैं, है ना, इसको बुके बढ़ते हैं, इसको बुके ब तो आपने देखा होगा कई girls ladies जो है अपने बालों पर इस तरह से गजरा जो है लगाती है आपने देखा होगा पिक्चर में भी देखा होगा अपनी डेली लाइफ में भी देखा होगा कई ladies जो होती है अपने बालों को पीछे से इस तरह से गजरे से सजाती है अगर आपने तो आपने दयावेन को जरूर देखा होगा इस तरह से अपने बालो पर गजरे को लगाए हुए है ना इन के प्राइस को आपको बताना है इनके प्राइस कि ह primero खरीते है एक फूल खरीते हैं या एक गरेते हुए माला खरीते हैं या फिर एक स्टेंड खरीते हैं तो बॉस्टली जो एक फ्लावर की प्राइस होता है कीमत होती है वह होती है पांच रुपय और अगर आप किसी पूजा वाले जगा पर जाएंगे ना जहां पर पूजा की जाती है जैसे अगर आप व्रंदावन वागेरा जा लकते हैं तो आप अपने एरिया में इसका पता करके इसके रिड्स सकते हैं हैसा फ्लाच अलल लांट वेक बुके और नट अफ फ्लाच फ्रॉम मैंनिवरिटी फ्रॉम होम इस जैनलि तो में अपने बुके और गालेंड ओव फ्लाउस्ट फ्रॉम इयर एलडर्स जो अपने Bukie बनाना किस से शीकते है तो वो लोग जो है जनररली अपने जो माला वगरा होती है या Bukie बनाना सीखते है वो अपने ELDER से ही सीखते है अपने BUDडो से ही सीखते है Would they like the other members of their family to do this work? Why? वो क्या ऐसा चाहते हैं कि उनके जो family के दूसरे member है वो भी इस काम को करें और क्यों? Yes, they would like the other members of their family to do this work because this work also provide good income. वो यह चाहते हैं कि उनके family जो दूसरे member है वो भी इसी काम को करें क्योंकि इस से क्या होगा? उन्सको अच्छी income मिलेगी. Let us do this activities. Activity को करना है तो यह activity आपको खुद करनी है. आपको क्या करना है कुछ फ्लास को कलेक्ट करना है जो गिरे हुए हो आपको उनसे तोड़ना नहीं है और ट्रीस से और प्लांट से तोड़ना नहीं है और फिर गिरे हुए फुलो को आपको क्लास में लेकर आना है उनको फैलाना है इस प्रैड करना है इस प्रैड करना का मिन और फिर उसको 10 या 15 डेस के लिए एक ही जगा पर रख देना है उससे क्या होगा वो फूल सूख करके उस पर चिपक जाएगा और फिर उसको क्या करेंगे आप उसको बहुत ही केरफुली अपनी स्क्रैप बुक में रख देंगे आपको अब यह बताना है कि आपको यह वीडियो कैसे लगी अच्छी लगी हो तो इसको लाइक जरूर कर दें अपने दोस्तों में जादा से जादा शेयर करें जो लोग चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब करें बहुत जल्द मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में त झाल, करें के तौके लोगीanie में पर नेक्षITY कैसे लोग посмотрgga, कि आपको ते में में जादा से जादास एगको जल imméuto जल्जा से तो में जाता शेंगे हमार番ना है कि आपको प्सेंगे हमारीником आपको भीडियो में टूर आपको झेंगी हमारी जाओर मैं जाद को इंगे हमारी